इस वीडियो में हम बात करेंगे कि दारू के कारण एचआईवी पॉजिटिव लोगों को कैसे नुकसान हो सकता है और दारू के कारण एचआईवी नेगेटिव लोगों को कैसे नुकसान हो सकता है। आगे आप इस क्या जानेंगे इस वीडियो में, तो दारू और एचआईवी का क्या रिश्ता है, एचआईवी नेगेटिव लोगों को क्या चीज़ का ध्यान रखना है कि जैसे एचआईवी का खतरा ना रहे, और एचआईवी पॉजिटिव लोगों को दारू से क्या नुकसान हो सकता है और उसको कैसे बचा जा सके। तो यूट्यूब की सबसे बड़ी और विश्वसनीय एचआईवी एड्स चैनल्स पर मैं HIV AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya आपका स्वागत करता हूं। सबसे पहले दारू की शरीर पर और अपने वर्तन यानी कि बिहेवियर पर असर होता है। नियमित सेवन से किसी भी व्यक्ति की रोग प्रतिकारक शक्ति कम हो जाती है, लीवर पर नुकसान होता है और जोखिम कारक वर्तन या बिहेवियर उसका बढ़ जाता है। अब लोग दारू क्यों पीते हैं? तो लोगों को दारू पीने में आनंद मिलता है, उसको लगता है उसके दिमाग और शरीर की थकावट कम हो जाती है, चिंता कम करता है, आरामदायक महसूस कराता है और भूख लगती है। तो इन कारण से आमतौर पर लोग अब दारू पीते हैं। अब एचआईवी पॉजिटिव लोगों पर भावनात्मक असर काफ़ी होती है। उसके रिपोर्ट जब एचआईवी पॉजिटिव आता है तो उसका स्टेटस के कारण वो इमोशनली तकलीफ में महसूस करते हैं। तो इस तकलीफदायक सिचुएशन में या तो किसी और कारण की तकलीफदायक सिचुएशन से आराम पाने के लिए, मुक्ति पाने के लिए दारू का सेवन करते हैं, लेकिन यह आराम, यह मुक्ति कुछ समय के लिए ही होती है, बाद में ये तकलीफ और ज़्यादा सामने आती है। दारू और एचआईवी दोनों साथ में होने से शारीरिक, मानसिक और सामाजिक तकलीफें बढ़ती है। येल यूनिवर्सिटी अमेरिका की संस्था के एक रिसर्च में पाया गया था कि जिस व्यक्ति को एचआईवी पॉजिटिव है उसको कम मात्रा की दारू से ही उतना ही असर आता है जितना एचआईवी नेगेटिव वाले व्यक्ति को ज़्यादा दारू से आता है। और यह लोगों में दवाई खाने के भूलने की तकलीफ ज़्यादा लोगों में दिखती है और एचआईवी के कारण दिमाग पर दारू की ज़्यादा गंभीर असर देखने को मिलती है।
दारू और एचआईवी के कारण दिमाग पर काफ़ी किस्म की तकलीफ होती है, जिनमें से आमतौर पर शॉर्ट टर्म मेमोरी यानी कि कुछ समय पहले क्या हुआ था, क्या काम कर रहे थे, क्या करना था वो भूल जाना, दिमाग का काम करने की प्रोसेस में तकलीफ उत्पन्न होना, शरीर के हलन चलन में तकलीफ आना, ट्रेमर्स आना, या निर्णय लेने की शक्ति कम हो जाना। अब जब एचआईवी पॉजिटिव लोग दारू पीते हैं तो उसके कारण एचआईवी का वायरल लोड बढ़ने की संभावना बढ़ जाती है और सी डी फोर यानी कि रोग प्रतिकारक शक्ति कम होने की संभावना बढ़ जाती है। अब नियमित रूप से ज़्यादा मात्रा में दारू पीने से रोग प्रतिकारक शक्ति कमज़ोर हो जाती है, यानी कि सी डी फोर का संख्या कम हो जाती है, दवाई की साइड इफेक्ट होने की संभावना बढ़ जाती है, अवसर यानी अवसरवादी इन्फेक्शन यानी कि रोग प्रतिकारक शक्ति कम होने के कारण जो दिखने वाले इन्फेक्शन से उसकी संभावना बढ़ जाती है और कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है। लीवर पर दारू की असर भी होती है और एचआईवी पॉजिटिव लोगों में कुछ एक से एक दो परसेंट या तो उससे कम लोगों में हेपेटाइटिस बी या हेपेटाइटिस सी की तकलीफ भी देखने को मिलती है। तो जब एक इस किस्म का हेपेटाइटिस बी या सी का तकलीफ है और उसमें साथ में दारू भी पीते हैं और एचआईवी भी है तो लीवर की गंभीर समस्या उत्पन्न हो सकती है। सोचने की ताकत कम हो जाती है तो सही और योग्य निर्णय इंसान नहीं ले पाता। और ये चीज़ एचआईवी पॉजिटिव और एचआईवी नेगेटिव दोनों लोगों के लिए काम में असर करेगी कि दारू पीने से सोचने की शक्ति कम हो जाने के कारण, योग्य निर्णय नहीं लेने के कारण सुरक्षा यानी कि कॉन्डोम का इस्तेमाल करने में चूक हो सकती है, या तो पार्टनर्स को इन्फॉर्म कर नहीं करने पाएंगे तो असुरक्षित संबंध बनाने के कारण एचआईवी पॉजिटिव व्यक्ति से अपने पार्टनर्स को एचआईवी का इन्फेक्शन लग सकता है। और यदि एचआईवी नेगेटिव इंसान दारू का व्यसन करता है तो फिर इसके कॉन्डोम का इस्तेमाल नहीं करता तो खुद को एचआईवी होने का खतरा बढ़ जाता है। तो मेरे पास बहुत सारे लोग ऐसा कंसल्टेशन करने के लिए आते हैं कि हम पार्टी कर रहे थे, दारू पी लिया, बाद में हमको पता नहीं है कि हमने कॉन्डोम इस्तेमाल किया था या नहीं किया था और हमने किसी व्यक्ति के साथ सेक्स कर लिया, तो अब हमें एचआईवी होगा या नहीं होगा और उस चीज़ से हमें बहुत डर लग रहा है। तो याद रखिए, दारू से सोचने की शक्ति कम होने के कारण खुद को एचआईवी होने का रिस्क या तो सामने वाले को एचआईवी देने का रिस्क काफ़ी बढ़ जाता है।
गुप्त रोग होने की संभावना बढ़ जाती है और एचआईवी पॉजिटिव लोगों में यदि गोनोरिया या तो हर्पिस होता है तो उसकी गंभीरता एचआईवी नेगेटिव लोगों के कंपैरिजन में ज़्यादा होती है। एच बार बार दवा दारू पीने वाले लोगों दवाई की नियमितता में चूक होगी, अनियमित रूप से दवाई लेंगे तो उससे वायरस की संख्या बढ़ सकती है, दवाई काम करना छोड़ सकती है, मानी कि ट्रीटमेंट फेलियर हो सकता है और सी डी फोर काउंट नीचे जा सकता है। यदि दारू पीने से कोई व्यक्ति दारू अधिक मात्रा में पीता है तो नौ गुना संभावना बढ़ जाती है कि उस दिन वो व्यक्ति अपनी एचआईवी की दवाई भूल जाए और हर एक ड्रिंक के साथ उसको दवाई खाने के भूल जाने की संभावना 20 परसेंट बढ़ जाती है। और दारू के कारण मानसिक स्वास्थ्य पर नकारात्मक असर होता है। एक समय के बाद उसकी लत पड़ जाती है, आदत बन जाती है। चिंता या डर का प्रमाण ज़्यादा हो सकता है। एक अभ्यास में पाया गया था कि जो लोग एचआईवी पॉजिटिव है और नियमित रूप से ज़्यादा दारू का सेवन करते हैं तो फिर उनको हताशा यानी कि डिप्रेशन होने की संभावना 22 परसेंट से भी अधिक होती है। उदासीनता का एहसास करना और दुखी महसूस करना। एक बार ऐसा भी एक पैरामीटर्स है कि कुछ हद तक दारू पीना सेफ रहता है, लेकिन एचआईवी पॉजिटिव के लिए ये सेफ लेवल क्या है वो अभी तक निर्धारित नहीं हुआ है। तो यहाँ पर जो इसके जो पैरामीटर्स दिए फोटोग्राफ्स में है वो सिर्फ एचआईवी नेगेटिव लोगों के है कि वो लोग इतना दारू पिए तो उसको कोई खतरा नहीं है या तो शरीर को कुछ हद तक बेनिफिशियल इफेक्ट हो सकता है। लेकिन एचआईवी पॉजिटिव लोगों के लिए दारू की मात्रा कहाँ तक बिन हानिकारक है वो अभी तक निर्धारित नहीं हुआ है। तो एचआईवी पॉजिटिव के लोगों के लिए क्या सेफ रहेगा, क्या अच्छा रहेगा और क्या करना चाहिए? जितना संभव हो उतना कम दारू पिए, नहीं पीना सबसे अच्छा रहेगा। यदि आप ज़्यादा दारू पी रहे हो या ज़्यादा तकलीफ में हो तो दारू को छोड़ने के लिए आप साइकियाट्रिस्ट या तो अल्कोहल डी एडिक्शन सेंटर की अवश्य मदद लें। मैं HIV AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya. यदि आप मेरे से व्यक्तिगत रूप से ऑनलाइन या क्लिनिक पर कंसल्टेशंस करना चाहते हो या तो इलाज कराना चाहते हो तो इस नंबर पर आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो।
आखिर में चेतावनी, यहाँ पर कही गई बातें एक आम जानकारी के लिए है। समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। किसी भी जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले H I V AIDS specialist doctor की व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। Thank you.